सब्सक्राइब कीजिए smart Hemant 4 you channel को और दबाइए इस घंटे को ताकि आपको मिल सके हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले।
Hello friend, this is hemant Kumar और आप देख रहे हैं smart Hemant 4 you. तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आपके Delhi metro card के बारे में। जी हाँ, Delhi metro card. जैसे कि आपके मेट्रो कार्ड होता है तो आपको क्या होता है कि यहाँ पर आपको मेट्रो स्टेशन जाके अगर उसको रिचार्ज करना होता है तो रिचार्ज करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक अदर फैसिलिटी है ऑटो पे की, जिससे कि आपको एक कार्ड मिलेगा, उसमें आपको बार बार रिचार्ज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी या बार बार उसका बैलेंस चेक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर ऑटो पे आपके जो बैंक अकाउंट आप लिंक करेंगे तो उससे ऑटो पे हो जाएगा। जब भी उसका जो बैलेंस है आपके कार्ड का 100 रुपये से नीचे जाएगा तो वो ऑटो रिचार्ज हो जाएगा 200 रुपीज़ का, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप किस तरह से उसको ऑर्डर करेंगे, उसमें आपको कितना खर्चा आएगा और उसको अपने घर के एड्रेस पर कैसे डिलीवर कराएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको डेली कुछ नया सीखने को मिलता है। नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा जिससे कि आपको सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो आपको क्या करना है कि आपको सबसे पहले जाना है प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर आपको सर्च कर लेना है ऑटो पे। तो यहाँ पर आपको ऑटो पे मोबाइल ऐप मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देखिएगा कि ये ऐप हो गया, आप इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। मैंने इंस्टॉल किया हुआ तो यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आ रहा है, तो मैं यहाँ पर ओपन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैंने यहाँ पर ओपन पर क्लिक किया तो यहाँ पर लोकेशन के लिए पूछ रहा है, तो मैं अलाउ कर देता हूँ। जो भी परमिशन मांग रहा है तो अलाउ कर दीजिएगा। और यहाँ पर आपको फिल करना होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इंटर your mobile number, यहाँ पर मोबाइल नंबर और इंटर ऑटो पे पिन, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपका पहले से ही अकाउंट है तो यहाँ पर आप फिल कर सकते हैं। अगर आपका पहले से अकाउंट नहीं है तो नीचे साइन अप का ऑप्शन है, तो साइन अप पर आप क्लिक कर दीजिएगा। तो मैंने साइन अप पर क्लिक किया तो यहाँ पर आपको नेम फिल करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको नेम फिल करना है, आप वही नेम फिल कीजिएगा जो कि आपका पैन कार्ड में है। यहाँ पर ईमेल आईडी, यहाँ पर मोबाइल नंबर फिल कर दीजिएगा और यहाँ पर आप कंफर्म कर दीजिएगा और एग्री एंड कंटिन्यू पर आप क्लिक कर दीजिएगा। तो मैं ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल कर देता हूँ। तो मैंने ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर फिल कर दी है। नीचे एग्री एंड कंटिन्यू पर मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो भी मोबाइल नंबर आपने फिल किया हो उस पर एक OTP आएगा, तो यहाँ पर आपको OTP fill कर देना है। तो मेरे में यहाँ पर ऑटोमेटिकली OTP fill हो गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ पर हमको मैसेज भी आ चुका है, यहाँ पे लिखा हुआ है रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल, ठीक है। तो ऑटो पे में हमारा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ पर हमको लॉगिन करना है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि set a new pin for your account. तो अपना यहाँ पर 4 डिजिट का यहाँ पर न्यू पिन आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अपना सेट कर लेता हूँ। आपको फिल करना है सेम। यहाँ पर फिल करने के बाद आप लॉगिन पर क्लिक कर दीजिएगा। तो मैंने फिल कर दिया। तो यहाँ पर आपको बहुत सारी फैसिलिटी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर मैं आपको बात करूँगा DMRC। यहाँ पर अगर आप कार्ड के बारे में देखना चाहते हैं, कार्ड कैसे ऑर्डर करेंगे, तो DMRC पर आप क्लिक कर दीजिएगा। तो मैंने DMRC पर क्लिक किया।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है get rid of topping up metro card every time switch to auto pay. यहाँ पर ऑटो पे में आपको क्या क्या फ़ायदा होगा, तो यहाँ पर जो आपका ऑटो पे होगा वो आपका बैंक से कनेक्टेड होगा, तो वो ऑटोमेटिकली टॉप अप हो जाएगा। आपको उसका बैलेंस, कार्ड का बैलेंस चेक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि आप उसको बार बार बैलेंस चेक करें कि इसमें सफिशिएंट बैलेंस है या नहीं, वो ऑटोमेटिकली आप बैंक से रिचार्ज हो जाएगा। और इसमें क्या क्या बेनिफिट होंगे, तो यहाँ पर ये इसके बेनिफिट लिखा। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर प्रोसीड पर आप क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपके दो कार्ड दिए हुए हैं। पहला कार्ड है ऑटो पे delhi metro card, यहाँ पर आपको 349 रुपीज़, यहाँ पर 349 रुपीज़ का है। तो यहाँ पर आपका जो ये वाला कार्ड है ये आपका ऑटो पे है, जो दूसरा वाला है ये आपका पर्सनलाइज्ड है। That means कि यहाँ पर आपको 499 रुपीज़ लगेगा। यहाँ पर जो आपका कार्ड होगा उसमें आपको फ़ोटो भी अलग के आएगा। तो मैं पहला वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर लिखा हुआ है स्विच टू ऑटो पे। तो यहाँ पर आपको इसके बारे में इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है, तो इसको आप पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ पर आपका लिखा हुआ है कि आपका जब कार्ड है उसका जो बैलेंस है 100 से नीचे जाएगा तो आपका 200 का रिचार्ज ऑटोमेटिकली हो जाएगा। आप क्या कीजिएगा, यहाँ पर प्रोसीड पर आप क्लिक कर दीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर नीचे प्रोसीड पर क्लिक कर दिया। तो यहाँ पर लिखा हुआ है please fill the form below. आपका customer name, mobile number, permanent address, pin code और यहाँ पर सिटी, यहाँ पर स्टेट और ऐड कार्ड पर आप क्लिक कर दीजिएगा। तो मैं यहाँ पर इंफॉर्मेशन फिल कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपना एड्रेस फिल कर दिया। नीचे ऐड कार्ड का ऑप्शन है, तो ऐड कार्ड पर आप क्लिक कर दीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर ऐड कार्ड पर क्लिक कर दिया। तो यहाँ पर अपना एड्रेस चेक कर लीजिएगा, ठीक है। इसी एड्रेस पर आपका जो कार्ड है वो डिलीवर होगा। तो यहाँ पर चेक करने के बाद मैं चेक कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन है, नेक्स्ट पर मैं क्लिक कर दूंगा। अगर आपको मॉडिफाई करना है तो मॉडिफाई का ऑप्शन भी है, तो नेक्स्ट पर मैं क्लिक कर दिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोगों को बताया गया है ये सारा इन्फॉर्मेशन। यहाँ पर प्रोसीड पर आप क्लिक कर दीजिएगा। तो मैं प्रोसीड पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर आपका लिखा हुआ है enter your debit credit card details, ठीक है। आप यहाँ पर जो पेमेंट है वो credit card, debit card, UPI, net banking किसी से भी तरीके से कर सकते हैं। तो जो भी आपको करना है वो आप कर लीजिएगा। फॉर एग्जांपल्स मैं यहाँ पर UPI से करता हूँ, तो मैं UPI पर क्लिक कर देता हूँ। मैंने UPI पर क्लिक किया तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि powered by autopay.in, पे नाउ पर आप क्लिक कीजिएगा। पे नाउ पर मैंने क्लिक कर दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर UPI option आ गया। तो मैं फ़ोनपे पर मैं क्लिक कर देता हूँ। फ़ोनपे से मैं पेमेंट करना चाहता हूँ। फ़ोनपे, गूगल पे या जितने भी आपके UPI apps है वो आपका शो करेगा, तो उससे आप पेमेंट कर सकते हैं। तो मेरा यहाँ पर फ़ोनपे ओपन हो गया। अब मैं यहाँ पर पेमेंट कर देता हूँ। सेलेक्ट कर लिया अपना अकाउंट और सेंड पर मैंने क्लिक कर दिया। तो यहाँ पर आपको 349 रुपीज़ देना होगा। तो मैं यहाँ पर अपना UPI pin fill कर देता हूँ। मैंने अपना UPI pin fill कर दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो चुका है। और यहाँ पर आप थोड़ा सा वेट कीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये हमारा हो चुका है। यहाँ पे लिखा हुआ है your DMRC cards charge successfully received, the same is non refundable, kindly proceed to fill the mandate to setup auto top up features on DMRC card through. तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि जो आपका कार्ड है वो ऑटोमेटिक आपका रिचार्ज हो जाए, तो उसके लिए आपको यहाँ पर आपको क्रेडिट कार्ड या फिर बैंक मैंडेट पर क्लिक करना होगा। तो मैं बैंक पर क्लिक कर देता हूँ, नीचे प्रोसीड पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट की इंफॉर्मेशन फिल करने की पड़ेगी, जैसे कि account number, bank account type हो गया, यहाँ पर आपको फिल करना होगा। और यहाँ पर वेरीफाई पर आप क्लिक कर दीजिए, वेरीफाई का ऑप्शन है, वेरीफाई पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपकी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, तो आप इस बार चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ पर आ गया है और आप यहाँ पर आप नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड जो भी सेलेक्ट करना चाहते हैं सेलेक्ट कर लीजिएगा। मैं नेट बैंकिंग सेलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पर नीचे दिया हुआ I accept the term and condition of this mandate, तो यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिएगा और नीचे प्रोसीड पर क्लिक कर दीजिएगा, तो आपका प्रोसीड हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका आपने नेट बैंकिंग किया हुआ, तो यहाँ पर यूज़र नेम और पासवर्ड फिल कर दीजिएगा। तो मैं फिल कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने लॉगिन कर लिया है और यहाँ पर 499 रुपीज़ पे करने के लिए आ रहा है। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ, नीचे एक्सेप्ट पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर हमारे पास एक OTP आएगा हमारे मोबाइल नंबर पर जो हमारा बैंक से कनेक्टेड है। तो यहाँ पर OTP fill कर दीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मुझे OTP आ चुका है। तो मैं यहाँ पर कॉपी कर लिया OTP को, यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ और नीचे कंफर्म पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मैंडेट ऑथराइजेशन सक्सेसफुल, तो हमारा जो मैंडेट है वो सक्सेसफुल हो चुका है। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए। तो देख सकते हैं कि ऑटोमेटिकली रिटर्न हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिख के आ गया है कि alert your DMRC card is successfully applied. ठीक है, तो हमने जो अपना DMRC card है वो सक्सेसफुली अप्लाइड हो चुका है। तो ओके पर क्लिक कर देंगे। तो आपका इस तरह से यहाँ पर आपका कार्ड ऑर्डर कर सकते हैं DMRC। तो इस तरह से आप यहाँ पर कार्ड को ऑर्डर कर सकते हैं। विद इन 2 to 3 days आपका कार्ड डिलीवर कर दिया जाएगा। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया। अगर आपको वीडियो पसंद प्लीज़ लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको डेली कुछ नया सीखने को मिलता है और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा, जिससे कि आपको सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.